दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन बेल को भी दबाना ना भूलें जिससे के आप हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सपा सकें कालका से शिमला तक जाने वाले रेल रूट पर वैसे तो कई सारी टनल पढ़ती हैं लेकिन उन में सबसे खास और खाफनाख है टनल नंबर 33 कहा जाता है कि इस टनल में आज भी उस इंजीनियर की आत्मा भटकती है जिसने टनल के ठीक सामने आत्मा हत्या कर ली थी आखिर क्या है इस टनल के पीछे की कहानी आई ये जानते हैं इस टनल का नाम है दिबैरोग टनल जिसे टनल नंबर 33 भी कहते हैं 1143 मिटर लंबी ये टनल कालका से शिमला मार्क पर बैरोग रेल्वे स्टेशन के पास दित है इसका निर्मान बीसवी सदी में हुआ था और ये दुनिया की सबसे सीधी टनल है इस टनल को पार करने में ट्रेन थाई मिनट लेती है अंग्रेजों के समय में करनल बैरोग नाम का एक ब्रीटिश इंजीनियर हुआ करता था जिसे इस टनल को बनाने की जिम्मेदारी दी कई थी उस दोरान पहाडों को काटने के लिए बड़े बड़े आउजार और एसिटलीन गैस का इस्तिमाल किया जाता था करनल ने सबसे पहले पहाड का निरक्षन किया और दोनों तरफ में शान लगाए और मस्दूरों को दोनों तरफ से सुरंग खोडने के निर्देश दिये उसका अनुमान था कि खुदाई करते करते दोनों सुरंगें बीच में आकर मिल जाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ करनल के काम में थोड़ा सा डेवियेशन आ गया सुरंग खोडते समय ऐसे डेवियेशन आना तो आम बात है लेकिन ब्रिटिश सरकार को ये ठीक नहीं लगा जिसके चलते सरकार ने पैसे की बरबादी करने का करनल पर भारी जुर्माना ठोक दिया मजदूरों ने भी उन्हें बहुत खरी खोटी सुनाई क्यूंकि उनकी मेहनत बेकार चली कई थी इंजीनियर इस बात को लेकर बेहर परिशान हो गया और एक दिन वे अपने कुटे को लेकर सुबा टहले निकला और खुद को गोली मार कर आत्मा हत्या कर ली जिस जगा पर इंजीनियर ने खुद को गोली मार कर आत्मा हत्या की थी उस जगा पर आज पैरोग पाइन वूड होटल है खून से सना इंजीनियर का शव घंटों तक वही पर पड़ा रहा जिस समय इंजीनियर में खुद को गोली मारी थी उस दोरान वहाँ पर कोई नहीं था इस आत्महत्या का प्रतियक्ष दर्शी सिर्फ उसका पालतु कुता था बाद में कैप्टन बेरोग की लाश को आधी अधूरी बनी टनल के सामने ही दफना दिया गया इंजीनियर की मौत के बाद साल 1900 में टनल पर फिर से काम शुरू किया गया और साल 1930 में टनल पूरी तरह से तयार हो गई प्रिटिस सरकार ने इस टनल का नाम कैप्टन बेरोग के नाम से ही रखा इस टनल को पूरा करने का काम एचेस हैरलिंग्टन ने किया उनकी मदद स्थानिय संत बाबा भालकू ने की और इसके निर्माण में आठ लाक रुपे का खर्च आया काफी समय बाद लोगों को इस टनल में कुछ अजीव सा महसूस होने लगा स्थानिय लोगों का ये भी कहना है कि रात को टनल के अंदर से किसी के दर्द से कराहने की आवाजें आती है बास्तव में ये टनल बेहत खौफनाक है अगर टनल के अंदर सारी लाइटें बुजा दी जाएं तो अंदर बेहर डरावना मनजर होता है अंदर पहार का पानी रिस्ता रहता है इस टनल के अंदर कुछी दूर जाने पर आपको एक और सुरंग मिलेगी जहां से अजीब औ गरीब आवाजें सुनाई देती है इसलिए सरकार में उस सुरंग को हमेशा के लिए बंद करने के लिए लोहे का दर्वाजा भी लगाया लेकिन एक दिन लोगों को दर्वाजे का ताला तूटा हुआ मिला तब से लेकर आज तक उसमें कोई ताला नहीं डाला गया आज भी वहाँ जाने पर बेहत खौफनाक आवाजे आती हैं जैसे कोई दर्व से चिला रहा हो लोगों का मानना है कि इस टनल में आज भी उस इंजीनियर की आत्मा गूंती है यही एक कारण है कि रात के समय उस टनल के पास कोई नहीं जाता दोस्तों आप मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर मुझे फॉलो कर सकते हैं जहां पर आप मुझे परसनली मैसेज भी कर सकते हैं आप अपने विचार हमें कॉमेंट्स के माध्यम से जरूर बताएं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेर जरूर करें हम जल्दी आपसे अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे तब तक के लिए इजासत दीजिए